नमस्कार, स्वागत है सभी आंगनबाड़ी बहनों का आज के इस नए यूज़फुल और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम आप सभी को पोषण ट्रैकर ऐप की एक नई अपडेट के बारे में जानकारी देने वाले हैं। जैसे कि पोषण ट्रैकर ऐप में अभी-अभी एक नया अपडेट जोड़ा गया है 13.3 का। इसमें आपको तीन नए अपडेटों के बारे में जानकारी देने वाले हैं। जैसे कि पहला जो अपडेट है वो आप लोगों के लिए काफ़ी अच्छा है, दूसरा अपडेट है कोड ऑप्टिमाइजेशन जो कि उतना खास नहीं है, और जो तीसरा अपडेट है वो काफ़ी घटिया अपडेट है। एक अच्छी अपडेट के साथ एक घटिया अपडेट भी आई है इस पोषण ट्रैकर ऐप में। हम आपको इसके बारे में पूरी जानकारी देने वाले हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से एक हम्बल रिक्वेस्ट रहेगी, अगर आप एक आंगनबाड़ी सेविका हैं और आपने इस पोषण ट्रैकर ऐप में अपना आज का जो danik tracking का हाजिरी है वो नहीं बनाए हैं तो अपडेट करने से पहले सबसे पहले आप लोग पोषण ट्रैकर ऐप में जाके अपना हाजिरी और जो बच्चों का हाजिरी है वो ज़रूर बना लें। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ वो मैं आपको आगे इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो आप लोग पहले हाजिरी बनाने के बाद ही आप लोग इस नए वाले वर्जन को अपडेट कीजिएगा। चलिए यहाँ पे हम आपको तीनों नए अपडेट के बारे में जानकारी दे देते हैं कि क्या-क्या आई हुई है। और अगर आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को आप लोग लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा और इस वीडियो को और भी आंगनबाड़ी बहनों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। देखिए सबसे पहले आपको यहाँ पे क्या करना है, प्ले स्टोर में आ जाना है। प्ले स्टोर में आने के बाद यहाँ पे आपको पोषण ट्रैकर लिख के सर्च कर लेना है। जैसे ही लिख के सर्च करेंगे तो यहाँ पे आपका एक नया इंटरफेस खुल के ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आपको अपडेट करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो अगर आप लोग danik tracking में हाजिरी नहीं बनाए हैं तो पहले हाजिरी बनाने के बाद ही इस पोषण ट्रैकर ऐप की जो नई अपडेट आई है उसको यहाँ से अपडेट कीजिएगा। यहाँ पे आपको अपडेट का ऑप्शन मिल जाएगा। देखिए पहला जो अपडेट है वो, वो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। और ये जो अपडेट आया हुआ है सत्ताईस अप्रैल यानी अभी अभी ये अपडेट आया हुआ है। पहला अपडेट देखिए क्या है, beneficiary addition in offline mode for three days, यानी कि आप लोग पोषण ट्रैकर ऐप में किसी भी लाभार्थियों को ऐड करते हैं या नया रजिस्ट्रेशन करते हैं तो यहाँ पे अब आप लोग ऑफलाइन मोड में कर सकते हैं, जो कि ये काफ़ी अच्छी अपडेट आई हुई है। जैसे कि हम लोग danik tracking में भी अपना हाजिरी बनाते हैं ऑफलाइन मोड में, ठीक उसी प्रकार से यहाँ पे नए लाभार्थियों का भी रजिस्ट्रेशन ऑफलाइन मोड में हम लोग कर सकते हैं। और यहाँ पे जैसे कि offline mode for three days बता रहा है, यानी कि ऑफलाइन मोड का जो ऑप्शन दिया गया है तीन दिनों के लिए वैलिड रहेगा। तीन दिनों के अंदर आप लोग जब भी नेट ऑन कीजिएगा तो आपका ये जो लाभार्थी का रजिस्ट्रेशन है वो सर्वर पे अपलोड हो जाएगा। दूसरा जो अपडेट है वो कोड ऑप्टिमाइजेशन है, जो हर अपडेट के साथ आता है, इसका उतना कोई खास मकसद नहीं है। और जो तीसरी अपडेट है वो मैं आपको यहाँ पे आगे बताने वाला हूँ। जैसे कि देख सकते हैं एरो पे क्लिक करके आएंगे तो यहाँ पे 13.3 का जो नया अपडेट है वो आपको देखने को मिल जाएगा। 27 तारीख का डेट भी देखने को मिल जाएगा। जो तीसरा अपडेट है चलिए मैं अब, अब आपको यहाँ पे बता देता हूँ। आप लोग जैसे ही पोषण ट्रैकर ऐप को अपडेट करके ओपन कीजिएगा तो आपका जो पोषण ट्रैकर ऐप है वो ओपन नहीं होगा। देख सकते हैं यहाँ पे पोषण ट्रैकर ऐप को अपडेट करने के बाद ओपन कर रहे हैं तो यहाँ पे लिख के आ रहा है पोषण ट्रैकर हैज़ स्टॉपेड। इस प्रकार के जो नोटिफिकेशन है वो आपको यहाँ पे दिखा रहा है। तो आपको यहाँ पे घबराना नहीं है, आपको थोड़ा सा धैर्य रखना है। जैसे कि पोषण ट्रैकर ऐप में कुछ गड़बड़ी के कारण यहाँ पे ये जो पोषण ट्रैकर ऐप का अपडेट आया हुआ है, इस प्रकार का यहाँ पे नोटिफिकेशन दिखा रहा है और आपका पोषण ट्रैकर ऐप ओपन नहीं हो पा रहा है। देखिए यहाँ पे हम बैक हो जाते हैं और जो पोषण ट्रैकर ऐप का आ, ऐप है उसको भी ओपन करके दिखा देते हैं। जैसे कि यहाँ से भी ओपन कर रहे हैं तो आपका यहाँ पे पोषण ट्रैकर ऐप ओपन नहीं हो पा रहा है। तो घबराना नहीं है, थोड़ा सा आपको वेट कर लेना है। जैसे कि यहाँ पे कुछ समय के लिए कुछ प्रॉब्लम हो सकती है, इसके लिए यहाँ पे ये पोषण ट्रैकर ऐप वर्क नहीं कर रहा है। तो आपको हमने बोला था कि जो भी सेविका है सबसे पहले आप लोग अपना आज का ये जो हाजिरी है उसको बनाने के बाद ही पोषण ट्रैकर ऐप को अपडेट कीजिएगा। तो उम्मीद है आप सभी को आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। साथ ही साथ इस वीडियो को और भी आंगनबाड़ी बहनों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा ताकि उनको भी इसके बारे में जानकारी मिल सके। मिलते हैं फिर किसी नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए आप सभी का इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।